हेलो फ्रेंट्स स्टड्य वी की डवल सवन इस चनल पर आप सभी कर सागत है फ्रेंट्स कल से पांच तारिक से आइट्या की इस पोस्ट के लिए टूल्स एंड डाय मेंकर इस इस इंस्ट्रक्टर पोस्ट के लिए कल से एक्जाम चलू होने लिए सीबीटी टू तो इस कई इंपटोटन्स कोस्ट्र का लिए ग्रैफरेंस कुछेंस हम यहां पर डिसक्स करने जा रहे तो देखते हैं फ्रेंट्सkekंटल हम कुछ इम्पोर्टन Duty कोशन सिके तथरहां पर हम पुब्लस करने जय रहे हैं उसी क्वेस्टिंस से रहेंस होते हुए श्मक्राइगे रीक यह एक से लेकर पच्छिस कुश्टना स्टका एक विडियो था अब यह चाबिसाओ क्वेशन इस्टिज नम्बर का टाइप अपटेस्टिंग इन विच वग्पीस इस टेस्टेट विदा ब्रेकींग इसकोल नॉन डेस्टर्ट टुटुटुटुटुटुटुटुटुट it is the correct answer अब यहां पर बाकी का option है destructive testing, semi destructive testing, chemical testing तो इसका correct answer है non destructive testing Tensile testing is a type of destructive testing Tensile testing कुन से है destructive testing है यहां पर option है non destructive testing, semi destructive testing, chemical testing 28 number का question है 28 number का question, उस question में क्या दिये वाला है कि what does D stand for, D जो है, D यानि क्या होता है CAD में तो D का जो long form होता है वो design होता है computer added design जो उसे बोलता है CAD इसका meaning होता है design, computer added design जो computer के साहिता से के जाता है उसे computer added design बोलते है 29 number का question, which of the following is a type of coordinate system which of the following is a coordinate system, coordinate system in add to get, क्या है, obstacle, obsolete है, polar है, relative है, ये तीनों भी system है उसमें, तो उसे को क्या बोलते है, all of this is the correct answer which of the following is an input device of computer computer के लिए input device क्या है, keyboard है, monitor है, printer है, या none of those, तो इसका correct answer है keyboard 31 number का question है, any working or control system that uses liquid as the transmitting fluid is known as hydraulic system, pneumatic system, mechanical system, chemical system, तो इसको क्या कहा जाता है, है, hydraulic system, any working or control system that uses liquid, जहां पर liquid का यूज किया जाता है, तो ट्रांस्माटिक fluid is known as, that transmitting fluid is known as hydraulic system, pneumatic system में क्या यूज किया जाता है, pneumatic system में यूज किया जाता है, और यहां पर जो है, oil, यह एक प्रकर का liquid है, जिसलिए इसको hydraulic system कहा जाता है, 32 number का question, sensors are data element in electro pneumatic circuits, अब यहां पर option दिया वाले, input, output, control, neutral, तो इसका सही जवाब है, input, which of the following is a part of a single acting cylinder, single acting cylinder का part क्या है, piston है, piston rod है, seal है, तो हम देखते हैं कि जो piston होता है, जो piston होता है, तो single acting cylinder में piston की part क्या होता है, समझो कि यह piston है, देखें, यह piston, और यहां पर जो अंदर से लगे वाल रहती है, यह connecting rod होता है, ठीक है, यह है connecting rod, इसको shortcut में CR कहेंगे, यह piston है, ठीक है, तो यह piston है, piston rod है, और seal रहते हैं यहां पर, यह side को जो है न, piston ring लगे वाले रहते हैं, तो यह क्या है, piston ring के ऊपर के side को यहां पर sealing लगे वाले रहते हैं, तो यह सभी क्या है वह सिंगल एक्टिंग सिलेंडर के पार्ट है आप यहां पर सिलेंडर कैसा आएगा इस तरह से यह पूरा यहां पर सिलेंडर आएगा ठीके यह समझो मैंने यहां पर सिलेंडर निकाला सबसे पहले इस तरह से देखेंगे ठीके यह अगर मैंने सिंगल सिल निकले वाला है तो इसके अंदर हम समझो यह बोर है ऐसा होल अलो है यह यह अंदर मैं समझो यह कनेक्टिंग रोट निकलूंगा और यहां पर यह इसको कुछ टॉलरेंस रखकर यह पिस्टन यहां पर आएगा अबर मैं इसको अलग कलर से दिखाने चाहूँ सब्सक्ति में यह है पिस्टन यहां पर रहेगा पिस्टन अब यह कनेक्टिंग रोट आ यहां पर पिन ठीक इस तरह से और यहां पर अंदर की साइट को सिलिंग रहेग यहां पर यह सियर कनिक्टिंग रोड यह पिस्टन और यह जो बहार का जो है उसे क्या बोलते हम हम सिंगल आक्टिंग सिलिंडर यह सिलिंडर के तो यह सभी जो है सबी क्या होगे पिस्टन पिस्टन रोड शील अलब दज यह अलब दज इसका करेट आंसर होगा इसके बात का क्वेशन है हाव मेनी पॉर्स आर दियर इन डबल अक्टिंग सेलेंडर फॉर सप्लाइ तो इसका सही जवाब है टू डो पॉर्ट रहते हैं इसमें कि वह दिए आप एक्सेड इन वह प्लेस इंग्नोरंस क्लेर डास्टन आप अ कि यह जुए इसके जिए तन देन फॉर्स वाल अलोज वे डैश वीफुव इन वाटर सप्ला और द्रेनेज लाइन वन तो इसका करेट आंसर है वन दान रिक्टन वाल आलोज वन वेफुव इन लोटर सप्ला डेनिज्लाइन नॉन रित्रफ जो से एक तरह का है फ्लोड अलाओ करता है तो एक तरह से फ्लोड जाने की अनुमति देता है इसके बाद का कुशन है थर्टिसेवन नंबर का हट्रेलिक जाक वक्स अन पास्कल स्लॉग के नियमों पर हैटलिक चाह काम करता है 38 नमबर का कोशन है दो बाड़ी आप दे मशीन इस मेड़ पॉफ विज मेटल कास्ट आरेन कास्ट आरेन से बना होता है जो पिस्टन में जो कशनेक्टिंग राड़ होता है वो भी कास्ट आरेन से बने वाले रहते है which of the following is a function of a jig jig के क्या function है holding, locating, guiding ये तीनों भी jig के functions है jig and fixtures are used for jig and fixtures किसके लिए use में आते हैं both mass production and identical parts production तो इस दोनों कामों के लिए jig and fixture का use होता है which of the following is a type of drill jig, drill jig क्या है, template jig है, table jig है, box jig, यह सभी jig है, तो इसका correct answer है all of this, fixture are used in dash dash operations, fixture किस operation में use में आते हैं, milling में, grinding में, या turning में, या milling, grinding, turning में, तीनों में, तो इसका सही job है, milling, grinding and turning, तीनों में, 43 नंबर का question है, which of the following is a part of a milling mixture, milling mixture का part क्या है, base plate है, locator है, standard clamp, जैसे हम piston, single acting cylinder में देखे थे कि piston, piston rod, और वो जो pin जो हो रहती है, और सभी ये single acting cylinder के part है, तो उसी तरह से, यहाँ पर, base plate, locator and standard clamp, ये तीनों भी, ये milling fixture के part है, ठीक है, इसके बाद का question है, which of the following is used to locate and guided drills in a drill jig, तो drill jig के लिए क्या use आता है, locate करने के लिए drill bush ये use आता है, इसके बाद का question है, which one of the following statement is not true, about CNC machines, the initial cost of CNC machine is very low, CNC machine को cost, ये very low है, it is not true, क्या true नहीं ये पूछ रहे होनों, बाकि सभी चीज़े जो है, वह true है, the initial cost of the CNC machine is very high, ये correct है, the production rate of CNC machine is high, इसका भी ये भी correct है, production rate हाई है, CNC machine suitable for tool room work, tool room work के लिए suitable रहेता है, सिर्फ जो गलत है वो बताव बल रहारा है, तो इसके बाद का सही जवाब होगा, ये है, क्या जवाब होगा, the initial cost of the CNC machine is very low, ठीक है, not true, क्या true नहीं है, वो बताना था हमको, ठीक है, इस तरह के question सहामें, सावधानी पुर्वक पढ़ने चाहिए, ठीक है friends, उसके बाद का question है, which of the following is not the advantage of CNC machine, CNC machine का advantage क्या नहीं है, देखो, यहाँ पर भी, गुगली कुशन, not the advantage of CNC machine, high productivity, improved quality, low wastage, and required of highly skilled worker, यहाँ पर क्या है, not the advantage of CNC machine, not the advantage, यह advantage नहीं है, इसका advantage नहीं है, बराबर है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर highly skilled workers चाहिए हमें, ठीक है, तो यह हमारा advantage नहीं है, बाके high productivity advantage है, improved quality, low wastage, यह हमारे advantage है, तीनों भी, यह advantage है, और यह क्या है, यह disadvantage है, ठीक है, इसका बात का question है, which one of the following is a preparatory code of, CNC control, तो यहाँ पर देखिया है, G is the preparatory code, G is the preparatory code है, what does N stand for in CNC, numerical, N से numerical यहाँ stand करता है, which of the following machine uses, which of the following machine uses non-conventional machining technique, for metal room hall, metal room hall के लिए, क्या use आता है, क्या use में आता है, non-conventional में, milling machine आता है, electric discharge machine आता है, grinding machine आता है, या none of those, तो इसका सही जो होँ है, electric discharge machine, machine आता है, तो इसके बाद में के जो 25 वीडियो मिलेंगे, नहीं तो यह वीडियो बहुत बड़ा भजाएगा, इससे पहले के एक से लेकर 25 तक का एक वीडियो बनाए वाला है, 26 नंबर से 50 नंबर तक का एक वीडियो बनाए वाला है, अभी 51 नंबर से लेकर, एक 75 नंबर तक एक अलग वीडियो आएगा, तो फ्रेंड्स इसी तरह के इंफ्रमेटिव वीडियो के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेर कीजिए और लाइक कीजिए, थैंक्यू फ्रेंड्स